नमस्ते, shrijikirasoi में आप सभी का स्वागत है। ये देखिए, आ रही है ना आवाज़, खस्ता खस्ता, ना आटे की, ना मैदा की और ना सूजी की। ये है कुरकुरी कुरकुरी आटा दाल की मठरी। इसे बनाना बेहद है आसान और इसको हम कर सकते हैं कम से कम 15 से 20 दिन के लिए स्टोर। तो आज मैं आपके साथ ये मठरी शेयर कर रही हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर ली है 50 ग्राम मूंग की धोआ दाल, जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है, वही वाली मूंग की दाल जो हम रेगुलर में यूज़ करते हैं। तो उस मूंग की दाल को एक बाउल में करके अच्छी तरह पानी में धो के दो घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। तो दाल को आप पहले अच्छी तरह से वॉश ज़रूर करें, क्योंकि इसमें केमिकल्स वगैरह वो बहुत होते हैं, तो इन्हें धोना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर आधा गिलास पानी में इसको दो घंटे के लिए सोख करके रख दिया है। तो आप देख सकते हैं दो घंटे के बाद ये जब दाल हम देखेंगे तो एकदम सॉफ्ट हो चुकी होगी। तो आप देख सकते हैं कि दाल भीगने के बाद थोड़ी फूल भी गई है और आप हल्के से इसके दाने को प्रेस करके नखूनों से देखेंगे तो आसानी से प्रेस होकर ये दब रही है, कट रही है, तो इसका मतलब ये एकदम परफेक्ट है। तो बस अब इस दाल को हम एक छलनी में इसको पसा लेंगे, जिससे इसका पानी नीचे निकल जाएगा और अच्छी तरह से ये जो दाल है हमारी ड्राई हो जाएगी, पानी एकदम इसका सूख जाएगा। तो अब इसको इसी तरह से हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे, जिससे धीरे-धीरे इसका पानी निकलता रहे और इसका यूज़ हम करेंगे आगे। तो चलिए अब करते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब उसके लिए जो हम बना रहे हैं दाल आटे की मठरी, उसका हम लगाते हैं आटा। तो आटा तैयार करने के लिए हम लेंगे यहाँ पर एक परात और उसमें मैंने यहाँ पर ली है गेहूँ का आटा जो हम लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम गेहूँ का आटा लिया है। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और हाँ, इसको आप मैदा से भी बना सकते हैं या दोनों का रेशो इक्वल रखें, इस तरह से भी इस मठरी को बनाया जा सकता है। तो मैंने यहाँ पर इस आटे में 250 ग्राम आटे में मैंने यहाँ से पर ली है दो से ढाई चम्मच ये मूंग की दाल जो हमने पसा के रखी थी, वही मूंग की दाल। तो आपको इसमें जो दाल और आटे का जो रेशो रखना है वो इक्वल नहीं रखना है, वो थोड़ी सी कम रखनी है। तो इस तरह से दाल और आटे को मिलाने के बाद अब हम इसको और भी ज़्यादा बढ़िया टेस्ट देने के लिए हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर डाला है स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी हमने डाली है आधा चम्मच के करीब छोटी वाली जो होती है उसमें डालेंगे हम हींग। हींग का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। हल्का सा तीखापन देने के लिए आधा चम्मच डाली है काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हम डालेंगे आधा चम्मच ही जीरा, जो इसको अलग ही टेस्ट देगा। और सबसे एंड में हम इसमें ऐड करेंगे हरे धनिए की बारीक कटी हुई कुछ पत्तियां, और आप चाहें तो इसमें करी पत्ता भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हम डालेंगे मोइन के लिए इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल। आप इसमें मोइन अच्छा डालें, क्योंकि यदि आप इसमें मोइन की थोड़ा सा कम लेंगे या उसमें थोड़ी सी भी कंजूसी करेंगे तो जो पापड़ी हम जो बनाएँगे वो थोड़ी सी हार्ड बन सकती है, सख्त बन सकती हैं। तो तो बस अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाकर, जिससे कि हर मसाले का टेस्ट इस मठरी में सभी में आ जाए, अच्छी तरह से हम इसको कर देंगे मिक्स। और इस तरह का हम आटा देखेंगे, जिस तरह का कोई जैसे मुट्ठी का होता है उसी तरह से हमें ऐसा कोई आटा नहीं लगाना है। बस अच्छी तरह से मिक्स करके और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक अच्छा सा डो तैयार करेंगे। बस अब इसी तरह से हम आटा दाल की इस पापड़ी तैयार करेंगे, जो बहुत ही महाराष्ट्र में तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। और सबसे बड़ी बात, इसके आटे में आप थोड़ा सा आधी चम्मच के करीब ही सफ़ेद जो तिल होते हैं ना, उसको भी ऐड कर सकते हैं। वो ट्रेडिशनल वहाँ पर ये ज़रूर ऐड किया जाता है, लेकिन मैंने वो एकदम ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं। तो ये बहुत ही अच्छी मठरी होगी। आपने आटे की, सूजी की, मैदा की, हर तरह की मठरी बहुत खाई होंगी, लेकिन ये एकदम डिफरेंट टेस्ट देगी आपको। ये देखिए, बस इस तरह का डो हमारा अब तैयार हो गया है। अब इस तरह से हम उसको थोड़ा सा ऑयलिंग से ग्रीस करके उसको रेस्ट के लिए आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो बस अब आधा घंटा हो चुका है। अब हम देखेंगे आटा जो हमारा है, इसकी जो टेक्सचर है वो एकदम परफेक्ट है। हम एक बार इसको लोच देकर और एक सा कर देंगे, जिससे हम जब मठरी को बेलें तो वो फटी फटी सी बिल्कुल नहीं आए और अच्छे से लोई हमारी बनकर तैयार हो जाए। तो चलिए अब करते हैं इसके बेलने की तैयारी। तो यहाँ पर हमने लिया है चकला और इस चकले पर हमने आटे की जो हमने लगाया था उसके दो पार्ट करके उसके एक पार्ट को अच्छी तरह से लोच देकर उसको लंबी लंबी लोही कर कर हमने एक छोटी छोटी मीडियम साइज की लोई तैयार करनी है। मतलब उस तरह का आपको लोई बनानी है, रोटी परांठे से छोटी और पूड़ी से थोड़ा सा बड़ा साइज। ये साइज वैसे तो आप अपने हिसाब के अकॉर्डिंग आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर मीडियम साइज की लोइयाँ बना करके इकट्ठी कर ली हैं। तो आप देख सकते हैं सभी लोइयाँ बनकर तैयार हैं। इस तरह से हम पहले इन सभी लोइयों को पहले बेल के रख लेंगे और उसके बाद एक साथ ऑयल में सर्व कर लेंगे हम फ्राई। ये बहुत ही जल्दी झटपट से जिससे सिक जाएंगी। तो बस इस तरह से सभी लोइयाँ बना करके तैयार करिए और अब हम इसको करेंगे बेलेंगे। तो आप देखेंगे तो बेलने के लिए पहले आप हल्का सा ऑयल लगा लें अपने हाथ में और इस तरह से सब लोइयों को बनाकर तैयार कर लें और छोटा-छोटा बहुत ही पतला-पतला उसको बेलें। आप इन मठरियों को जब पापड़ियों को जब बनाएंगे तो आप इनको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखें, इसकी थिकनेस, नहीं तो वो मठरी जैसी लगेगी, क्योंकि हम ये पापड़ी बना रहे हैं। पापड़ी हमेशा थोड़ी सी पतली होती है। तो आप इस तरह से आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट है। इसी तरह से हमको सब बेल बेल के तैयार करनी है।
अच्छा ये आटा पापड़ी बनाने में सबसे ज़्यादा जो ख़ास बात होती है ना, वो ये कि आप इसको एक उबले आलू जो होते हैं बॉयल्ड आलू में थोड़ा सा मसाला डालकर उसमें डाली चटनी सॉल्ट और बीच में एक के ऊपर एक रखकर इस तरह से भी आप खा सकते हैं। या आप हल्का सा एक आलू की चाट या कोई भी आपके पास वेजीज वगैरह हो, उसकी चाट के ऊपर क्रश करके इनको डालें, क्योंकि क्रिस्पी तो ये होती हैं, आप उन, उस तरीके से भी इसको खा सकते हैं। और जो सबसे ज़्यादा जो खाई जाती है, ये लेते हैं टी टाइम स्नैक्स के रूप में। तो आपको चाय के टाइम पर यदि आपको कुछ खाने का डिफरेंट खाने का मन हो तो आप चाय के संग भी इस आलू पपड़ी को या आलू दाल पापड़ी जो हम बना रहे हैं, इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो बस आप देखिए, ये सब लोइयाँ बनकर तैयार हैं। अब आपको यदि एकदम गोल शेप चाहिए तो आप इस तरह का एक गिलास लेकर इस तरह से कट कर लीजिए, तो आपकी जो पापड़ी है वो एकदम गोल शेप की भी बन सकती हैं। और उस तरह से चाहिए तो आप उस तरह से भी बना सकते हैं। तो आपको जैसा आपको पसंद हो आप उस तरह से इसको बना सकते हैं। क्योंकि हम इसमें जो दाल ऐड करी है ना, तो दाल की वजह से ये इसमें जो हल्का सा जो कभी-कभी जो बेड़ई में जो टेस्ट आता है ना, उड़द की दाल की बेड़ई में, दाल की जो बेड़ई होती है, वही टेस्ट इस पापड़ी में भी आने वाला है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मज़ा आएगा इन पापड़ियों को बनाने में। तो बस अब साइड के जो हमारे ये कट करके जो निकले हैं वो हम उन्हीं आटे में मिक्स करके फिर से इसी तरह से सभी पापड़ियों को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए ये तैयार हैं। अब करते हैं नेक्स्ट स्टेप। मैंने यहाँ पर ऑयल गर्म करने रख दिया था, तो ऑयल के तेज़ गर्म होने के बाद एक एक करके आप इन सभी पापड़ियों को डीप फ्राई कर लें। आप एक साथ ही बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालें, जैसे इस पैन के अकॉर्डिंग मेरी इसमें पाँच से छः पापड़ी ही आ सकती हैं, तो इससे ज़्यादा आप नहीं लें, नहीं तो वो पलटने में सही नहीं रहेंगी। तो आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन होने तक आप इनको सेकते रहें। बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी हमारी पापड़ी बनकर तैयार होने वाली है। चलिए तो ये देखिए कितनी बढ़िया पापड़ी बनकर तैयार हुई है। बहुत ही फेमस और बहुत ही डिफरेंट टेस्ट देने वाली ये आटा दाल पापड़ी हमारी तैयार है, जिसको आप किसी भी टाइम पर हल्की फुल्की भूख के समय लेकर के सर्व करिए और दीजिए, बच्चों को भी खिलाइए। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मज़ा आएगा, सच में एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए तैयार है हमारी दाल पापड़ी, क्रिस्पी क्रिस्पी, बहुत ही बढ़िया। मैं आपको एक बार ये दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी क्रिस्पी और कितनी बढ़िया पापड़ी बनकर तैयार हुई है। और क्रश करेंगे तो ये कितने दिन भी आप स्टोर करके रखिए, इनका कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। 10 से 15 दिन तक स्टोर करके रखिए। और इसे बनाकर आप एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको आटा, सूजी, मैदा और आटा दाल में से किसकी पापड़ी सबसे ज़्यादा बेस्ट लगी।